हेलो बच्चों, welcome back to Drishya's online Gurukul. इस वीडियो में हम लोग 18 जनवरी 2023 को अभी जो ctet ऑनलाइन एग्जाम हुआ है उसका मैथमेटिक्स पेपर वन डिस्कस करने वाले हैं। पेपर वन के कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि मेमोरी बेस्ड हैं, तो इन क्वेश्चंस को देखते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन को। तो सबसे पहले देखिए इसमें, इससे पहले कि हम लोग क्वेश्चन को शुरू, अ, स्टार्ट करें, अ, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन को देखिए। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? The sum of place values of five in the following numbers. ठीक है, क्या करना है हमको? जोड़ निकालना है। ये जो नंबर्स गिवन हैं, इन तीनों नंबर्स में जो फाइव है, फाइव का जो प्लेस वैल्यू है, स्थानीय मान जो है, उनका योग हमको ज्ञात करना है। ठीक है, तो फर्स्ट नंबर जो है इसमें स्थानीय मान कितना है? फर्स्ट नंबर देखिए फाइव जो है सेकंड पोजीशन पे है, तो जिस पोजीशन पे फाइव है उसको फाइव लिखिए, उसके राइट साइड में जितनी वैल्यूज हैं उतने जीरो आ जाएंगे, तो एक वैल्यू है तो एक जीरो। ठीक, दूसरे में क्या देखिए, दूसरे में आपका किस पोजीशन पर है? हंड्रेड पोजीशन पर है, तो इसका मतलब आपका फाइव लिख के तो जीरो है। ठीक, सेम इसी तरीके से अगर इसमें बात करेंगे थर्ड नंबर पे, तो थर्ड नंबर पे थाउजेंड पोजीशन पे है, तो फाइव लिख के कितने जीरो आएंगे? तीन जीरो हैं आपके, तीन। बस इनका ऐड कर लीजिए, तो जोड़ेंगे तो आपका क्या आ जाएगा? जीरो, ये हो गया आपका फाइव, ये हो गया फाइव, ये हो गया। तो इस तरीके से जो आपका आंसर आया वो आंसर क्या आया? ट्रिपल फाइव। ठीक, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। इस तरीके का क्वेश्चन हर पेपर में रिपीट हो रहा है। किसी में फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू को ऐड करा रहा है या सब्ट्रैक्ट कर रहा है, इस तरीके से क्वेश्चंस रिपीट हो रहा है। मीनिंग देयर बाय कहने का मतलब ये है कि आपको प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू ये दोनों आपको बहुत अच्छी तरह आना चाहिए, तो आपको एक दो क्वेश्चन वहां मिलेंगे। आगे हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो देखिए ये है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में देखिए How many one by ten are in six by five. ठीक, तो नंबर क्या है, सिक्स बाई फाइव में कितने वन बाई टेन हैं। ठीक है, क्वेश्चन समझ गए होंगे। सिक्स बाई फाइव में कितने वन बाई टेन हैं, तो six by five divided by one by, तो क्या मैंने बताया है पहले भी, अगर आपने देखा होगा इसके पहले के अदर वीडियोस में जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन के हमने करे हैं, तो उसमें कई सारे क्वेश्चन इस तरीके से रिपीट हुए हैं। तो उसमें क्या होता है, इसमें सबसे, सबसे इसका मल्टीप्लिकेशन सबसे ऊपर होगा और बीच वाले का मल्टीप्लिकेशन बीच वाले से हो जाएगा, तो इस तरीके से इसका आंसर आ जाएगा। तो आंसर क्या आएगा आपका, देखिए, तो सिक्स इंटू टेन, ठीक, डिवाइडेड बाई फाइव इंटू वन, तो फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, और इस तरीके से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो सिक्स इंटू टू ट्वेल्व आ जाएगा। ठीक, तो इसका आंसर जो आएगा, आंसर क्या होगा आपका, आंसर होगा ट्वेल्व। ठीक, बहुत इजी क्वेश्चन है, हर बार रिपीट हो रहा है, हर पेपर में क्वेश्चन आ रहा है ऐसा। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ देख। हाँ तो बच्चों हम लोग इस क्वेश्चन को देखते हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन में क्या है, on dividing one one zero triple one by eleven the sum of quotient and the remainder each. इसमें हमको क्या निकालना है, जो भागफल है, ये क्या है, भागफल, भागफल और रिमाइंडर, रिमाइंडर जो है शेष, इन दोनों का योग हमको निकालना है। ठीक, भागफल प्लस शेष का योग। अब देखिए भाग दे के हम लोग देखते हैं, one one zero one one one, चलिए भाग देते हैं। ग्यारह से हमें भाग दे, देना है, इलेवन से डिवाइड करना है, तो इलेवन वन जा इलेवन हो जाएगा पहला, इसमें तो किसी को डाउट नहीं होगा सब्ट्रैक्ट करने पर। अब जो है जीरो आपने उतार लिया, ठीक, बट नहीं जाएगा इलेवन से, तो क्या करोगे आप, यहाँ बढ़ाओगे जीरो और अगला नंबर उतार लोगे। क्या आप जाएगा, यहाँ इलेवन है और वन तो अब भी नहीं जाएगा, तो क्या का, काम करोगे, एक जीरो और बढ़ाओगे और अगला नंबर भी उतार लोगे। अब क्या हो गया, ग्यारह आ गया, तो आपको फिर अब अब तो आसानी से चला जाएगा, इलेवन वन जा इलेवन, फिर करोगे तो फिर आपका कुछ भी नहीं आएगा। अब ये वैल्यू जो है अब यहाँ आप उतार लोगे, ठीक। अब देखिए क्या जाएगा, नहीं जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि आपने एक नंबर यहाँ उतार लिया है, यहाँ एक नंबर लिया है, बट यहाँ आपने वैल्यू नहीं रखा कुछ, तो इसका मतलब अगर ये नहीं जा रहा है तो ये यहाँ आपको जीरो पुट करना पड़ेगा। अब ये क्या हो गया, ये आपका शेष हो गया और ये क्या है, भाग फल हो गया, ठीक है, ये शेष हो गया, ये भागफल हो गया। तो टोटल अब आंसर कितना आया, भागफल और शेष को जोड़ दीजिए, one double zero one zero plus शेष कितना है वन, तो इस तरीके से वन वन जीरो जीरो, तो इसका आंसर कितना आया वन जीरो जीरो वन वन जो है इसका आंसर हो गया। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें जो है इस पॉइंट को ध्यान में रखना है कि अगर ये हम फुल नंबर यहाँ से ले रहे हैं और उस नंबर में अगर डिवीज़न हम नहीं कर पा रहे हैं, भाग नहीं दे पा रहे हैं, वो आगे नहीं जा रहा है, तो यहाँ हमको जीरो बढ़ाना पड़ेगा। इस चीज़ का हमको विशेष ध्यान देना है। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन को, इसमें देखिए the number of degrees, the number of degrees in two and two third of the right angle, ठीक। तो इसमें देखते हैं क्वेश्चन में कुछ रॉन्ग है, इन टू एंड होना चाहिए, फोर नहीं है, and two third of the right angle. तो इस क्वेश्चन को समझ लेते हैं। क्वेश्चन क्या है, two and two third, two and two third of right angle मतलब 90 डिग्री। ये क्या है, राइट एंगल।
राइट, ठीक है, राइट एंगल जो है सम कोण, ठीक है। अब क्या हो गया, तो डिग्री देख लीजिए कितना होगा, तो, तो कितना हो गया, तीन दूनी छः, छः दो आठ हो गया, आठ बटे तीन गुणे, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, थ्री थ्री जा नाइन, थर्टी हो गया, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, जीरो। तो इस तरीके से आंसर कितना आया, टू फोर्टी डिग्री। तो इसका जो आंसर हुआ वो क्या हुआ आपका, टू फोर्टी डिग्री। तो आगे बढ़, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, छोटा सा क्वेश्चन है, इस तरीके क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, बार बार आ रहे हैं, कई बार आ चुका है। तो बढ़ते हैं आगे, हम लोग देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें देखिए, इस क्वेश्चन को देखिए, sum of all the positive factors of 96। इसमें क्या करना है, sum of all the positive factors of 96 ये आपको फाइंड आउट करना है, कैलकुलेट करना है। तो इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले जो है प्राइम फैक्टर्स हम कैलकुलेट कर लेंगे, उसके बाद प्रोसीजर बहुत इजी है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इ-, इस तरीके क्वेश्चन भी पहले आया हुआ है। अगर आपने मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन की सीरीज आपने देखी होगी इस चैनल पर, अगर नहीं भी देखी है तो आप जाके पीछे के और जो क्वेश्चंस हैं उनको देख सकते हैं, सेम इसी तरीके क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। तो इसमें देखते हैं हम लोग इसका प्रोसीजर क्या है, समझ लेते हैं। सबसे पहला काम क्या है, आपको 96 अगर है तो 96 को फैक्टर में फैक्टर कन्वर्ट कर लीजिए। तो दो, टू फोर जा एट, वन नाइन और तो ये सिक्सटीन हो गया, टू एट जा सिक्सटीन, फिर टू से टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, फिर टू वन जा टू, टू टू जा फोर, फिर टू सिक्स जा ट्वेल्व एंड टू थ्री जा सिक्स एंड थ्री। तो इस तरीके से कितनी वैल्यू आई, टू की पावर कितना है, टू की पावर है फाइव, ठीक, एंड दूसरा क्या फैक्टर है, थ्री की पावर वन। देखो अब क्या करना है, कह रहे हैं सभी जो गुणनखंड है, सभी गुणनखंडों का योग ज्ञात करना है, इसके सभी गुणनखंडों का योग। तो अब क्या प्रोसीजर है, दो की घाते जीरो से शुरू करो और वहां तक जाओ, दो घाते जीरो प्लस दो घाते एक प्लस दो घाते दो प्लस दो घाते तीन प्लस दो घाते चार प्लस पावर फाइव, ठीक, इंटू कर दीजिए। अगला इसमें देखिए three to power zero plus three to power, ठीक है, प्रोसीजर आप समझ गए होंगे। बस इसी को ऐड कर लीजिए और आपको आंसर मिल जाएगा। तो इसमें देखिए ये तो वन हो गया, किसी भी नंबर की पावर अगर जीरो है तो उसकी वैल्यू वन होती है। ये दो हो गया, ये क्या हो गया फोर, ये क्या हुआ एट, ये क्या हुआ बताइए सिक्सटीन, और ये क्या हुआ थर्टी टू, टू यहाँ क्या आया थ्री और वन मिलके कितना हो गया फोर। ठीक, बस अब जस्ट ऐड कर दीजिए और मल्टीप्लाई कर लीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा। तो ऐड करते हैं वन टू थ्री और फोर कितना हो गया सेवन, सेवन और एट फिफ्टीन, फिफ्टीन और एट फिफ्टीन एट मिलके कितना हो गया ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री हो गया। ठीक, ये भी हो गया ट्वेंटी थ्री और टू आपको बच रहा है, और थ्री वन कितना हो गया फोर, फोर और टू सिक्स मल्टीप्लाइड बाई फोर। तो इस तरीके से कितना हो गया चार तीन बारह दो हासिल एक, चार छः चौबीस और एक मिलके आपका हो गया पच्चीस। ठीक, इस तरीके से आपका आंसर कितना आया टू फिफ्टी टू। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल होता है, बट आपको थोड़ा सा प्रोसीजर आपको पता होना चाहिए किस तरीके से इस तरीके के क्वेश्चंस सॉल्व होते हैं। ठीक, तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। ओके, तो हम लोग देखते हैं अगले क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए आप लोग, ये आपका टाइम बेस्ड प्रॉब्लम है। इसमें क्या है, a train leaves a station at six fourteen A M, ठीक है, and reaches its destination after thirteen hours and forty eight minutes. The time.
at the destination is. तो क्वेश्चन समझ गए कि एक ट्रेन है जो स्टार्ट होती है छः बज के चौदह मिनट पर सुबह के, सुबह के छः बज के चौदह मिनट पे स्टार्ट होती है और डेस्टिनेशन पर कितनी देर पहुंचती है, छः बज के चौदह मिनट पर स्टार्ट होती है एम, ठीक है, सुबह के। अब पहुंचती कितनी देर में है, तेरह घंटे अड़तालीस मिनट में वो डेस्टिनेशन पर पहुंचती है। कितना, तेरह घंटे अड़तालीस मिनट बाद, ठीक है, पहुंचती है डेस्टिनेशन। तो अब देख लेते हैं टोटल टाइम कितना हो गया। एक चीज़ और ध्यान देना है आपको, जैसे अब सुबह हुई है, सुबह सुबह है, मॉर्निंग का टाइम है, तो सुबह के बाद जब बारह बजेगा, ठीक, बारह के बाद फिर तेरह चौदह इस तरीके से बजेगा, फिर रात में आके वो चौबीस बजेगा, ठीक है, चौबीस मतलब तेईस समथिंग, उसके बाद फिर वन से शुरू होगा। इस तरीके से हम लेके चलेंगे। तो अब ध्यान दीजिए, इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से टाइम क्या हो रहा है। तो अब हमने क्या किया, सिंपली जो है थर्टीन आवर्स और फोर्टी एट मिनट को ऐड कर दिया टाइम के साथ। तो अब ऐड करते हैं तो कितना हो गया, आठ चार बारह की दो हासिल एक और चार एक पाँच एक छः, ठीक, बासठ। अब ये कितना हुआ, छः तीन नौ और एक उन्नीस, बट ये साठ मिनट है, बासठ मिनट है, तो साठ मिनट एक घंटा होता है, तो ये इधर आ जाएगा, ये कितना हो गया, twenty into zero point two minute, ठीक, बीस बज के दो मिनट, बीस क्या हुआ, बीस बजकर दो मिनट। अब देखिए बीस बजकर दो मिनट कब हुए होंगे, ये चीज आपको समझना है। बारह के बाद जो है, बारह बजे के बाद क्या शुरू हुआ, पीएम शुरू हो गया। पहले क्या है, एएम रहा होगा, अब पीएम शुरू हो गया। बारह के बाद इसका मतलब आठ बज के दो मिनट हुआ, क्योंकि बारह आठ बीस होगा ना, इस दोपहर वाला जो बारह बज रहा है, दोपहर के बारह ये जो है बज रहा है, इसके आठ मतलब आठ बजे होंगे शाम को, तो मतलब आठ बजकर बीस मिनट। तो इस तरीके से ये जो है वैल्यू कितने आई, एट बजकर बीस मिनट नहीं, एट, आठ बज के दो मिनट, ठीक है।
एट ज़ीरो टू, अब ये है क्या, पी एम है, क्योंकि शाम का टाइम है। ठीक, तो इस तरीके से आपको आइडिया लग गया होगा कि इस तरीके के क्वेश्चन कैसे सॉल्व होंगे। बट आपको बस टाइम का थोड़ा सा ध्यान में रखना है, इसमें कुछ सॉल्व सही पूछो तो सॉल्व भी करने की ज़रूरत नहीं है, वो आप डायरेक्टली क्वेश्चन को देख के भी आप समझ सकते हैं, अंदाज़ा वैसे ही मतलब कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक, तो इस तरीके से हमने ये पूरा पूरा जो पेपर था, इस पेपर को हमने देख लिया, किस तरीके के क्वेश्चंस आ रहे हैं आपको आइडिया लग गया होगा। तो अगर आपको कंटेंट इस चैनल के अच्छे लग रहे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें। Thank you.